हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों सीएमए की एग्ज़ाम को लेकर बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट्स के मन में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो चुका है कि जो सीएमए की एग्ज़ाम है वो यहाँ पर 8 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक कंडक्ट कराई जाएगी या नहीं कराई जाएगी। क्योंकि दोस्तों कुछ उम्मीदवार ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि सीएमए की जो एग्ज़ाम है अपने निर्धारित समय पर कराई जाए, पर कुछ उम्मीदवार ऐसे हैं जो सीएमए की एग्ज़ाम नहीं चाहते हैं कि दो हज़ार इक्कीस के अंदर कंडक्ट कराई जाए, दो हज़ार बाईस के अंदर कंडक्ट कराया जाए, और वो भी जनवरी के लास्ट वीक या फरवरी के पहले वीक से स्टार्ट कराया जाए, क्योंकि इसके अंदर पैटर्न, इसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं जिनको लेकर उम्मीदवार पूरे तरह से तैयार नहीं है सीएमए की एग्जाम दे को लेकर। आखिर दोस्तों कैंडिडेट्स के मन में यह कन्फ्यूज़न क्यों बढ़ रहा है? दोस्तों इस कन्फ्यूज़न को, इस क्यूरीज को यहाँ पर जो बढ़ाव दे रहा है वो यहाँ पर सीएमए दे रहा है, क्योंकि दोस्तों सीएमए एडमिट कार्ड की लिंक एक्टिव कर कर उसे वहाँ पर डाउनलोड प्रोसेस पर ना करने को लेकर दिन पर दिन लगातार जो है इस चीज़ की कन्फ्यूज़न बढ़ते जा रही है और यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में उम्मीदवार बढ़ते जा रहे हैं कि जो अब जो सीएमए की जो एग्ज़ाम है उसे यहाँ पर अब जो है आईसीएमए पोस्टपोन्ड ही कर देगा, क्योंकि अभी तक एडमिट कार्ड जारी नहीं हुए। किसी भी एग्ज़ाम की एक हफ्ता पहले से एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट होते हैं, पर दोस्तों अभी तक सीएमए की एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट नहीं हुए। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो सीएमए के प्रेसिडेंट है राजू अय्यर, उनके तरफ से जो ट्विटर पर आप सभी को आर्टिकल मिला था कि जिस पर बताया जा रहा था कि जो सीएमए की एग्ज़ाम है वो पहले तो यहाँ पर जो है ऑफलाइन मोड में नहीं, ऑनलाइन ही मोड में होगी, और साथ ही यहाँ पर कुछ जो है नेटवर्क का इशू है या कुछ वेबसाइट का इशू है जिसके कारण आप सभी के एडमिट कार्ड नहीं हो, हो रहे हैं। दो दिन के अंदर आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर तीन तारीख को हियरिंग है, उस हियरिंग के अंदर जो भी निर्णय निकल कर आएगा, चाहे वो कोई भी हो, जब तक यहाँ पर जो है कोर्ट की निर्णय नहीं निकल कर आएगी तब तक एग्ज़ाम की एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों सबसे बड़ा यहाँ पर जो डिसीजन है वो यहाँ पर जो है कोर्ट लेगा, कोर्ट के लेने के बाद ही आपकी जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड होगी। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं क्या चांसेस है यहाँ पर जो है एग्ज़ाम होने के। दोस्तों उम्मीदवार दोनों ही ट्विटर पर हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मान सकते हैं कि उम्मीदवार जो हैं वो चाहते हैं कि होए और कुछ उम्मीदवार चाहते हैं कि ना, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं। पर यहाँ पर जो है सीएमए प्रेसिडेंट राजू अय्यर की तरफ से बता दिया गया था कि एडमिट कार्ड अपने निर्धारित समय से भले डाउनलोड नहीं हो पा रहे हैं, पर यहाँ पर यह चार या पाँच तारीख से, पाँच चार या पाँच दिसंबर से आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे और अपनी आप, आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। पर कुछ, कुछ अफवाह ऐसी भी हैं कि जिसको अंदर डाउनलोड नहीं होंगे, यहाँ पर सिर्फ जो है मनगढ़ंत कहानियाँ बताई जा रही हैं इस चीज़ को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों न्यूज़ एटीन का क्या कहना है, यह भी न्यूज़ एटीन का कहना है कि ये भी सिर्फ अफवाहें हैं और इन अफवाहों पर उम्मीदवार ज़्यादा तैयारी ना दें, अपने तैयारी पर लगे रहें, क्योंकि जो सीएमए की जो एग्ज़ाम है वो अपने निर्धारित समय पर ही कराई जाएगी। कुछ नेटवर्क इशू के कारण जो है एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो पा रही हैं, जिसको लेकर उम्मीदवार निराशा ना हो और जो उनकी एग्ज़ाम की समय है उसी समय कराई जाएगी। तो निर्णय दोस्तों यहाँ पर यही निकल कर आ रहा है कि तीन तारीख के बाद आपको फाइनली पता चल जाएगा कि सीएमए जो एग्ज़ाम कराएगा या नहीं कराएगा। इस चीज़ का निर्णय जो भी कोर्ट के अंदर आएगा वो निकल जाएगा। साथ ही दोस्तों अगर निर्णय नहीं निकल कर आ पाता है तो यहाँ पर सीएमए जो है अपनी डेट को एक्सटेंड करेगा और उसे आगे करेगा। यानी कि दोस्तों दिसंबर में किसी भी हाल के अंदर यहाँ पर जो है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भले वो पंद्रह से स्टार्ट हो, भले वो बीस से स्टार्ट हो, पर 2021 के अंदर सीएमए जो है अपनी एग्ज़ाम को कंडक्ट करा लेगा। अभी तक के आर्टिकल के न्यूज़ के अनुसार से यही पता चल रहा था, जो हमारे चैनल study zone के माध्यम से अभी तक तो बताया गया है। और जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपको पूरे तरह से बता दूंगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि 8 दिसंबर से 15 दिसंबर तक I C M A I C में परीक्षा, हालांकि एडमिट कार्ड अभी तक नहीं जारी हुए हैं, जो उन छात्रों को चिंता पैदा कर रहे हैं कि प्रश्न पत्र को स्थगित करने की मांग मांग कर रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर इन दोनों मांगे उठ रही हैं और किस उम्मीदवारों के हित में ये फैसला आएगा अभी तक कोई भी स्पष्ट निर्णय नहीं है। यानी कि दोस्तों आपको एक दिन और इंतज़ार करना है और दूसरे दिन आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगी या नहीं होगी। दोस्तों पोस्टपोन्ड होने की बहुत ही कम चांसेस हैं, या आप नाम में मान सकते हैं कि 80 परसेंट से बीस परसेंट चांस है कि इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड किया जाएगा। जिस तरह से आर्टिकल आ रहे हैं या जिस तरह से प्रेसिडेंट के जो है जो है ट्वीट आ रहे हैं उन सभी को देखते हुए। तो दोस्तों अभी तक की ये अपडेट थी जो हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर किया गया। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे हमारे चैनल study zone को। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।